हरे कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं kanji, वो भी बिना वड़े की, बिना गाजर की। फ्रेंड्स, ये chakundar की kanji बहुत ही हेल्दी और बहुत ही डिलीशियस है। आप देख रहे हैं मैं इसके मोटे मोटे छिलके उतार रही हूँ। वो क्यों? क्योंकि जो chakundar का छिलका होता है वो कई बार कड़वा होता है, जिसकी वजह से हमारी kanji का टेस्ट भी ख़राब हो सकता है। तो फ्रेंड्स, ये मैं इसको पतले पतले इसके स्लाइसेस कर लूँगी अच्छे से। फ्रेंड्स, जो kanji है ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी है, हमारे स्टमक के लिए बहुत ही अच्छी होती है। और साथ ही साथ हम कुछ मसाले ले रहे हैं। सबसे पहले मैंने चार चम्मच सौंफ लिया है और मैंने दो चम्मच जीरा लिया है और मैंने चार से पाँच चम्मच ही पीली वाली राई ली है। इसको हम धीमी आंच पे सेक लेंगे अच्छे से। हल्की सी ये भुन चुकी है, इसे हम अब अलग प्लेट में ठंडा करने के लिए निकाल देंगे। और फ्रेंड्स, मैंने ये जार ले लिया है। जार को बिल्कुल धो पोछ के धूप लगा के तैयार कर लिया है। साथ ही साथ मैंने मसाले लिए हैं, काला नमक लिया है, सफ़ेद नमक लिया है और लाल मिर्च लिया है। सफ़ेद नमक फ्रेंड्स मेरे पास ये सेंधा नमक है, इसीलिए ज़्यादा क्वांटिटी में लिया है मैंने। साथ ही साथ मैंने भुने हुए मसाले, जिन्हें मैं मिक्सी के जार में डाल के पीस लूँगी। फ्रेंड्स, kanji एक औषधि भी है। kanji सिर्फ एक खट्टा पानी ही नहीं है, kanji हमारे पेट के लिए बहुत ही अच्छी है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत ही अच्छा करती है। और kanji और बहुत सारे तरीक़ों से भी बनाई जाती है। अगर आपको kanji के लिए मतलब ऐसा चाहिए कि kanji एक औषधि के तरीके से आप पीना चाहते हैं तो आप मुझे बताइएगा, मैं उसकी एक नई रेसिपी भी आपको दूंगी, बहुत ही बेहतरीन। और उसको आप अच्छे से पिएंगे और आपके जो हेल्थ इश्यूज़ होंगे वो भी ठीक होंगे, स्टमक से रिलेटेड, हेयर से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड। सो, अभी मैंने जो भुना हुआ मसाला था मेरा, जो मैंने पीस के रखा था, वो मैंने इसमें डाल दिया है। ये सारे मसाले, जो नमक, काला नमक और लाल मिर्च भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, जितने भी मसाले आप पीस रहे हैं वो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में कर लीजिएगा, दरदरा मत छोड़िएगा, क्योंकि दरदरा जो होता है वो पानी में नीचे बैठ जाता है। जब हम kanji को पीते हैं तो वो ग्लास में ही नीचे रह जाता है। तो मसाले अगर हमारे पेट में जाएंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेंगे, क्योंकि सौंफ वगैरह, जीरा, ये सब फ़ायदेमंद वाली चीज़ें हैं। यहाँ पे डाल रही हूँ मैं हींग। इसमें हींग भी बहुत अच्छी लगती है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और जैसे ही जार का ढक्कन खुलता है ना फ्रेंड, बहुत अच्छी खुशबू भी आती है। और ये मैंने जो chakundar के स्लाइसेस किए थे वो भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। तो आप ये देख सकते हैं कितने अच्छे से मैंने सारी चीज़ें एक साथ डाल दी हैं। अब हम डालेंगे इसमें पानी। पानी को आप फ़िल्टर भी ले सकते हैं और पानी को उबाल के भी रख सकते हैं। अगर आपके यहाँ फ़िल्टर है तो फ़िल्टर यूज़ कीजिए, नहीं तो पानी को उबाल लीजिए। और फ्रेंड्स, इसको आप चार से पाँच दिन तक धूप में रख दीजिए।
और अगर नहीं भी रखेंगे ना तब भी ये उठ जाएगी, क्योंकि गर्मी का टाइम आ चुका है। तो आप अपने किचन के किचन में ही इसको रख लीजिए, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी गर्मी होती है। और इसको मैंने जार को पूरा पानी से ऊपर तक भर दिया है। और जब आप तीन दिन बाद इसको खोलेंगे ना फ्रेंड्स, तो आपको इसके अंदर भी ना हल्के हल्के झाग भी दिखेंगे, क्योंकि ये फर्मेंट हो जाएगी। kanji का असली मतलब ही है फर्मेंटेशन ही। जब तक वो फर्मेंट नहीं होगी नेचुरल तरीके से, तब तक kanji नहीं बनती है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरी kanji पूरी तरह से तैयार है और चार पाँच दिन बाद ये देखिए क्या कलर आया है इस kanji का, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारा। तो फ्रेंड्स, मैं इसको आपको ग्लास में निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, सच में बहुत खट्टी और बहुत टेस्टी kanji है। मैं आपको पिला तो नहीं सकती, लेकिन आपको तरीका ज़रूर बता सकती हूँ। आप इसे बनाइएगा, होली पे अपने घर में जितने भी लोग आते हैं उनको ज़रूर पिलाइएगा। Thank you so much. Radhe Radhe.